हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ेंगे संवेद सीरीज हिंदी व्याकरण एवं रचना कक्षा चार। लेसन है आपके टेन, लेसन का नाम है विराम चिन्ह। सबसे पहले हम पढ़ेंगे विराम का अर्थ। विराम किसे कहते हैं? तो विराम का अर्थ है रुकना। विराम का क्या अर्थ होगा? रुकना। कोई भी भाषा बोलते समय अपने विचार और हाव भाव स्पष्ट करने के लिए हम बीच बीच में तथा अपनी बात पूरी करके रुकते हैं। लिखते समय इसे दर्शाने के लिए हम कुछ चिन्हों का प्रयोग करते हैं। इन्हीं चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। कुछ प्रमुख विराम चिन्ह निम्नलिखित है। पहला है अल्प विराम। अल्प विराम क्या है? आप देख सकते हैं, एक छोटा सा कोमा करके उसका चिन्ह लगाया जाता है। वाक्य में संख्या, संज्ञाओं का क्रियाओं को अलग अलग स्पष्ट करने के लिए थोड़ी देर रुकने पर अल्प विराम लगाया जाता है। जैसे राम, मोहन और प्रियंका कक्षा में हैं। ये तीनों बच्चे अलग अलग है, तीनों के नाम अलग अलग है, पर हमने इन तीनों के बीच में अलग दर्शाने के लिए क्या कर दिया, एक अल्प विराम लगा दिया, कोमा लगा दिया, है ना। अब आगे है, हम मेले में खाते हैं, पीते हैं और खेलते हैं। तो दोनों वाक्य अलग अलग है, तो इनके बीच में क्या लग गया, अल्प विराम। तीसरा है, पापा चाहते हैं मैं उन्नति करूं, तो बीच में क्या लग गया, अल्प विराम लग गया। विशेष, कई बार एक ही वाक्य में अल्प विराम का प्रयोग अलग अलग स्थान पर किया जाए तो यह अलग अर्थ देता है। जैसे रुको मत जाओ, तो यहाँ पे क्या कहना चाहता है, रुको मत जाओ, तो दोनों के बीच में हमने क्या लगा दिया, अल्प विराम। इस वाक्य में रुकने के लिए कहा जा रहा है, क्या करने के लिए कहा जा रहा है, रुकने के लिए। रुको मत जाओ, इस वाक्य में जाने के लिए कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, जाने के लिए। अब ये दोनों वाक्य एक जैसे लग रहे हैं आपको, पर एक कोमे के मतलब अपन ने जो अल्प विराम लगाया था उसमें पूरा वो वाक्य चेंज हो गया। जैसे रुको मत जाओ, उसमें अपन ने रुको के पीछे लगा दिया था और मत जाओ मतलब आप रुक जाओ, जाओ मत, और रुको मत जाओ उसका अर्थ होगा तुम रुको मत, तुम जाओ, है ना। आगे है दूसरा आपके अर्ध विराम। क्या है, अर्ध विराम। इसका चिन्ह आपके सामने दिया हुआ है। वाक्य के पूरा होने पर यदि उसका भाव समझाने के लिए उदाहरण देना होता है तब अर्ध विराम लगाते हैं। जैसे जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं, जैसे वह, यह आदि। यहाँ पे आपने देखा कैसे अर्ध विराम का चिन्ह लगाया है। तीसरा है आपके पूर्ण विराम। वाक्य समाप्त होने पर पूर्ण विराम लगाया जाता है। जैसे आकाश में तारे चमक रहे हैं, तो वाक्य आपके क्या हो गया, पूरा हो गया। क्या हो गया, पूरा हो गया। चौथा है आपके प्रश्नवाचक चिन्ह। जब आप प्रश्न करते हो तब, जिस वाक्य में प्रश्न पूछा जाए तब उसके अंत में इस चिन्ह को लगाया जाता है, जैसे तुम कहाँ जा रहे हो, उसमें क्या पूछा गया? प्रश्न पूछा गया, तो वहाँ चिन्ह कौन सा लगेगा? प्रश्नवाचक चिन्ह लगेगा। पांच पांचवा है विस्मयादि बोधक चिन्ह। इसमें क्या आएगा? आश्चर्य, खुशी, शोक, घृणा, प्रशंसा आदि भाव प्रकट करने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जब आपको भाव प्रकट करने हो, आश्चर्य, खुशी, शोक, घृणा, प्रशंसा आदि के भाव जब प्रकट करने हो तब ये चिन्ह लगता है। जैसे कि वाह कितना सुंदर पक्षी है, तो वाह आपने क्या किया है? आश्चर्य। हाय यह कैसे मर गया, यहाँ आपने शोक व्यक्त किया है, है ना। तीसरा वाक्य है आपके छी यह पक्षी कितना गंदा है, यहाँ आपने उसके उससे घृणा की है, क्या किया है? घृणा, मतलब उससे वो आपको अच्छा नहीं लगा है ना। छठा है आपके योजक चिन्ह। उसमें आपके क्या आएगा? चिन्ह आपके सामने दिया हुआ है। इस चिन्ह का प्रयोग दो शब्दों को जोड़ने के लिए किया जाता है। इस शब्द का जो प्रयोग है वो किसके लिए किया जाता है? दो शब्दों को जोड़ने के लिए, है ना। है, जैसे पहला है धीरे धीरे, दोनों शब्द जोड़ रहे हैं तो इसमें अपन ने ये चिन्ह लगाया, धीरे धीरे बोल कोई सुन ना ले। और दूसरा है बगीचे में रंग बिरंगे फूल खिल रहे हैं, यहाँ तो रंग बिरंगे के बीच में आपके जो चिन्ह लगाए हुए कौन सा चिन्ह है? योजक चिन्ह। टोटल आपके चिन्ह है छः। कितने चिन्ह है? छः। अब हम पढ़ेंगे हमने समझा और सीखा। इस पाठ से हमने क्या समझा और क्या सीखा। वाक्य के मध्य में या अंत में रुकने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। दूसरा है लिखने में इनके प्रयोग से भाषा को पढ़ने और समझने में आसानी होती है। यह हमने इस पाठ से सीखा है।